हलो फ्रेंड्स मैं संतोष वेलकम टू माई चैनल डिलिशिस पकवान मेरी जो आज की रेस्पी है वो है ब्रेड कलाकंद जिसको बनाना भी असान है अगर हमारे घर में कोई गेस्ट आ जाए हमारे पास कुछ नहीं है तो आप इसको जटपट से बना सकते हैं इसको बनाना भी बहुत असान है और ये बहुत ही कम समय में स्वाद हमारी डिजर्ट बनकर त्यार होती है चलिए देखते हैं कि इसको कैसे बनाया जाता है ब्रेड कलाकंद बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ ब्रेड लिए वाइट ब्रेड है आप चाहें ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं और उनकी जो साइड्स है वो मैं चाकू के साथ रिमूव कर दूँगी और सभी जो ब्रेड्स है मैंने कम से कम यहाँ पर दस ब्रेड लिए और उन सभी की साइड्स है रिमूव कर दूँगी मैं इसलिए remove कर दूँगी क्योंकि जो इसकी sides होती वो hard होती है इसी तरह मैंने सबी breads को इसकी sides remove कर दी और उसके बाद अब mixer jar लूँगी और इसको हाथ से bread को तोड़ लूँगी और उसके बाद mixer jar में हम जो bread है ऐसे तोड़ कर सबी breads को हम grind कर लेंगे और सबी breads के हम bread crumbs बना लेंगे सबी breads के bread crumbs बनाने के बाद मैं एक mixing bowl में डाल लूँगी फर इनको चमच के साथ अच्छे से mix कर लूँगी अब मैंने एक कप लिया यहाँ पे powder sugar मैंने चीनी का powder लिया आप चीनी लेकर उसको mixer jar में grind कर सकते हैं और इसका powder बना सकते हैं फिर मैंने एक कप लिया यहाँ पे dry milk powder सुखा दूद है और इनको अच्छे से मिला लूँगी इसमें और उसके बाद मैंने एक कप लिया यहाँ पर दूद का दूद है जो ठंडा है अलाइची powder लिया एक टी स्पून है और इसके साथ flavor बहुत अच्छा आता है और दूद को एकदम से सारे को mix नहीं करूँगी थोड़ा थोड़ा करके दूद डालूँगी इसमें ताकि जो हमारे bread crumbs है पूरी तरह दूद के साथ हमारा जो dry milk powder भी डालना और चीनी है पूरी तरह mix हो जाए अगर जरूरेदा तभी हम थोड़ा दूद और डालेंगे नहीं तो हम दूद इसमें ज़्यादा एड नहीं करेंगे जब हमारा ये थिक batter बन जाएगा ये देखो कितना अच्छा इसका texture हो गया अब इसको मैं एक cake tin लूँगी cake tin को grease कर लिया मैंने उसके साथ paper लगा कर butter paper और उसके उपर brush के साथ मैं grease कर लूँगी oil के साथ फिर मैं oil के साथ जब अच्छे से grease हो जाएगा हमारा cake tin उसके बाद मैं कुछ लूँगी यहां पर nuts है chopped nuts लूँगी आप अपनी choice के कोई भी ले सकते हैं मैंने पिस्ता और बदाम लिये हैं और उसके उपर सारे garnish कर दूँगी base के उपर फिर उसके बाद जो हमने better त्यार किया bread का वो उसके उपर इसमें पूरा डाल दूँगी और उसके बाद इसको मैं fridge में पूरी अच्छी तरह set कर दूँगी चम्मच के साथ जो better है evenly इसको spread कर दूँगी ताकि इसकी पूरी तरह यह setting हो जाए bread की जो हम कलाकंद बर्फी जो बनाएंगे bread की इसके साथ बहुत taste बन कर त्यार होता आप इस recipe को try जरूर करना और यह जटपट बन कर त्यार हो जाती है अब इसको मैं एक घंटे के लिए fridge में रख दूँगी एक घंटे के बाद मैं इसको refrigerator में से निकाल लूँगी और इसको de-mold कर लूँगी और यह देखो कितनी अच्छी हमारी जो कलाकंद है हमारी बन कर त्यार हो चुक है बिल्कुल बजार जैसा लग रहा है आप इस recipe को बहुत कम चीजों के साथ कम खर्च में और बहुत असानी से इसको जटपट घर पर ही बना सकते हैं अगर आपकी घर में कोई guest आने वाला हूँ तो आपके पास कोई dessert नहीं है तो आप के लिए यह बहतरी option होगी आप इस recipe को try ज़ूर करना और मेरा channel like करना share करना और मुझे comment करके बताना कि आपको यह recipe कैसी लगी अब यह अब serve करने के लिए त्यार है friends मैं आपको एक tips बताना चाहती हूँ कि अगर आपको यह थोड़ा इसका texture है hard रखना केक की तरह आप इसमें dry milk powder है और add कर सकते हैं ताकि यह देखो देखने में यह बहुत ही अच्छा लगता है आप इसको एक बार try जरूर करना